दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज की वीडियो रहने वाली है एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर और जिसके अंदर आपके दो क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। जो तो बीकॉम वाले हैं उनके तो एटलीस्ट दो चैप्टर्स कवर हो जाएंगे। तो आप लोगों अगर बीकॉम वाले हो तो आपको पहला चैप्टर है जिसमें आपको सिर्फ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बार बार exam में देखने को मिलते होंगे, और आपको एक चैप्टर नंबर थ्री होगा जिसमें आपको CONCEPTUAL FRAMEWORK के बारे में पूछा जा रहा होगा। तो दोनों क्वेश्चंस के अंदर आपको सेम मटेरियल लिखना है जो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, दो importantquestions निकल जाएंगे। और अगर आप लोग बी को mcom के स्टूडेंट्स हैं तब भी आपके दोनों क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। CONCEPTUAL FRAMEWORK OF IASB आपको exam में पूछा गया है और क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स आपको आ सकते हैं क्योंकि आपको फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का मीनिंग, उसके ऑब्जेक्टिव्स, इंपॉर्टेंस वगैरह पूछे जाते हैं। तो ये भी उसी चैप्टर का पार्ट है, उसी से रिलेटेड है हैं, तो आपको exam में ज़रूर पूछे जा सकते हैं। तो अगर आपको इन दोनों में से कोई भी टॉपिक आए, आपने सेम मटेरियल लिखना है, बस जहाँ पे आपको CONCEPTUAL FRAMEWORK बोल दिया जाए वहाँ पे आपको CONCEPTUAL FRAMEWORK की लैंग्वेज में आ जाना है। जो अभी हम आंसर करेंगे तो आपको ईजिली क्लियर हो जाएगा कि फ्रेमवर्क में क्या लिखना है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो वीडियोस को देखते हो, बहुत प्यार देते हो, बट चैनल को subscribe नहीं करते हो यार, तो आपको वीडियोस का पता कैसे चलेगा। मैं exam से एक दिन पहले आपके लिए इतनी ज़रूरी वीडियोस लेके आ रही हूँ, थोड़ा तो आप लोग मेरे को अप्रिशिएट कर सकते हो। चैनल को subscribe करो, नोटिफिकेशन को ऑन करो, जो वीडियोस इंपॉर्टेंट आपके लिए ला रही हूँ एटलीस्ट आप उनको तो देखो। आप ही के लिए बना रही हूँ मैं, इतनी मेहनत किसके लिए कर रही हूँ, तो उसको अच्छे से देखो। आपके लिए सिर्फ importantquestions के ऊपर वीडियोस है। ठीक है, तो इस सब्जेक्ट के ऊपर मैं आपके लिए एक प्लेलिस्ट भी तैयार कर रही हूँ, चाहे बीकॉम वाले हो चाहे mcom वाले हो। बीकॉम वाले का सब्जेक्ट है इश्यूज, तो इश्यूज इन फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और mcom वालों का सब्जेक्ट है मॉडर्न अकाउंटिंग थ्योरी एंड रिपोर्टिंग, तो उसके ऊपर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो दोनों ही प्लेलिस्ट में आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो आपको जो भी आपकी क्लास है उसके अकॉर्डिंग प्लेलिस्ट सेलेक्ट करनी है और उस प्लेलिस्ट को एटलीस्ट देखना है कि आपके क्वेश्चंस कवर हो जाए और exam ईजी निकल जाए। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपको पता है qualitative characteristics of financial reporting या CONCEPTUAL FRAMEWORK OF IASB, दोनों में आंसर सेम आएगा। अगर स्पेसिफिकली क्वेश्चन में पूछा गया है आईएएसबी के बारे में, तो पहले हम थोड़ा सा आईएएसबी को एक्सप्लेन कर देते हैं। चलो, तो अगर पूछा गया है तो वो तभी लिखना है। आईएएसबी के फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड। इसको क्या बोलते हैं? International accounting standard board. ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, यानी कि IASB is the independent accounting standard setting body. ये एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बॉडी है जिस जो अकाउंट्स के रूल्स को सेट करती है। अकाउंट्स में ओवरऑल द वर्ल्ड वाइड लोग कंपनीज में जो भी फाइनेंशियल uh, अपनी स्टेटमेंट को बनाने के लिए रूल्स फॉलो करते हैं उसको कौन बनाती है? आईएएसबी बनाती है। रूल्स को कंडक्ट करती है, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को इशू करती है या उसको पब्लिश करती है। सो आईएएसबी की स्टार्टिंग कब हुई थी? इसकी स्टार्टिंग हुई थी फर्स्ट अप्रैल 2001 के अंदर।
इसका मेन गोल क्या है कि लोगों तक हाई क्वालिटी, अंडरस्टैंडेबल और रनेबल ग्लोबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पहुंचाना, या कि लोगों तक फाइनेंशियल रिपोर्ट जो है वो उनके इन्वेस्टर्स तक अच्छी क्वालिटी की अंडरस्टैंडेबल या रनेबल या उनको अच्छे से कैप्चर कर पाएँ वो चीज़ पहुंचनी चाहिए जो इसको कोई भी इन्वेस्टर ईजिली ग्रैब कर ले। ठीक है, ये हमें हेल्प करती हैं ताकि हम लोगों के पास कंस्ट्रक्टेड पॉलिश यानी कि हाई क्वालिटी की financial report, crystal clear financial report यानी कि ट्रांसपेरेंट हो और उसको हम लोग इजीली उसकी इंफॉर्मेशन को किसी भी इंफॉर्मेशन के साथ कंपेयर कर पाएँ, ऐसी फाइनेंशियल रिपोर्ट आनी चाहिए। तो इसी के लिए IASB कुछ रूल्स निकालती है जिसको वर्ल्ड वाइड लेवल पे कंपनीज फॉलो करती हैं अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाने के लिए। ठीक है जी, सो ये है बेसिक सिंपल IASB का मीनिंग। तो अगर आपको अकेला कहीं पे भी exam में IASB दिख जाता है कहीं पे भी, तो आप लोग ये लाइनें लिख सकते हो। ठीक है, अब कई बार क्वेश्चंस में होगा, अगर आप लोग mcom के स्टूडेंट हो तो जो आपको CONCEPTUAL FRAMEWORK वाला चैप्टर है, CONCEPTUAL FRAMEWORK OF IASB and FASB है ना, तो उसके अंदर आप लोग ये चीज़, अगर आप लोग mcom के भी हो तब भी लिखोगे ये चीज़। देखो थोड़ी गंदी राइटिंग है, ध्यान से सुनना। इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड यानी कि IASB and financial accounting standard board FASB, इन दोनों का ही CONCEPTUAL FRAMEWORK सेम है। ठीक है, आप लोग अगर mcom के करके आए हो तो आपको पता होगा थर्ड चैप्टर था हमारा CONCEPTUAL FRAMEWORK OF FASB and IASB combined. ठीक है, तो international accounting standard board and financial accounting standard both, both develop a common framework, दोनों का एक कॉमन फ्रेमवर्क है for financial statement in order, ताकि in order to eliminate the difference between, ताकि ये जो, अ, गैप और IFRS के बीच में डिफरेंस है उसको एलिमिनेट कर पाए। इसके लिए इनका एक CONCEPTUAL FRAMEWORK है। I know थोड़ा हाईलाइटेड ज़्यादा हुआ हुआ है यहाँ पे, एरिया ऑलरेडी हाईलाइटेड है, मैंने नहीं किया हुआ, पिछले साल का ही है ये। बट ये टॉपिक अगर आप लोग ये लाइन इंक्लूड कर दोगे तो एग्जामिनर को कहीं ना कहीं ये पता चल जाएगा कि आपको पता है कि FASB का भी यही है। और अगर बाय चांस आपको क्वेश्चन आ जाता है FASB के ऊपर, तब भी आप सेम मटेरियल लिखने वाले हो, तो कंफ्यूज नहीं होना कि क्या लिखना है, FASB कहाँ से आ गया। चाहे आए IASB चाहे आए FASB, दोनों का CONCEPTUAL FRAMEWORK सेम है जो हम अभी करने वाले हैं। ठीक है, तो the framework for the preparation of financial statement can also be show into three level. जो इसका फ्रेमवर्क है वो तीन लेवल्स पे है। पहले लेवल में आते हैं फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऑब्जेक्टिव्स, जो आप क्वेश्चन की लेंथ को बढ़ाने के लिए लिख सकते हो। अगर आप लोग CONCEPTUAL FRAMEWORK लिख रहे हो IASB का, तो उसके अंदर आप लोग फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऑब्जेक्टिव्स लिखोगे, जो मैंने इससे पिछली वीडियो में आपको करवाए हैं कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, लिमिटेशंस क्या है। तो उसमें से आप लोग ऑब्जेक्टिव पिक करो, बहुत ज़्यादा ईजी ऑब्जेक्टिव्स हैं।
सेकंड नंबर पे हम लोग इसमें लिखेंगे qualitative characteristics of financial reporting. अब देखो यार, इतने, अ, चार से पाँच पेजों के ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसके बाद चार से पाँच पेजों के क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है, उसके बाद एलिमेंट भी चार से पाँच पेजों के हैं। थ्री लेवल्स में फ्रेमवर्क आता है, तो इतना लंबा फ्रेमवर्क तो हम लिखेंगे नहीं कि हमारे पच्चीस पेज का सिर्फ एक ही क्वेश्चन चला जाए, मार्क्स तो हमें उतने ही मिलने हैं। तो हम लोग इन तीनों में से कोई भी एक सिलेक्टिव टॉपिक कर लेंगे। मैंने आपको एक करवाया हुआ है already, objectives of financial reporting. एक मैं आपको इस वीडियो में और करवाऊंगी qualitative characteristics of financial reporting. Element specifically नहीं पूछा गया है, mcom के लेवल पे शायद पूछा जा सकता है, तो उसको मैं कवर ज़रूर करवाऊंगी, बट अभी हम लोग mcom की तैयारी के लिए वीडियो कर रहे हैं तो उसमें मैं नहीं करवा रही हूँ, ठीक है। तो क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स, अब क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स आपको अकेले भी पूछे जा सकते हैं। ये आपके चैप्टर फर्स्ट के देखो मैंने बुक में से लिए हैं, इशू की बुक की है, mcom की बुक से लिए हैं नोट्स, तो ये फर्स्ट चैप्टर के हैं पर ये थर्ड चैप्टर में भी है, ठीक है। तो सेम ही लिखोगे, कृपया उसको डिफरेंट डिफरेंट करके याद मत करना वरना कंफ्यूज हो जाओगे। Qualitative characteristics of accounting information यानी कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, तो आप लोग इसको आईएएसबी के फ्रेमवर्क के अंदर लिख सकते हो। मीनिंग लिखने के बाद आफ्टर that आप लोग ये फ्रेमवर्क में क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स लिखोगे। आपको यहाँ से जो लाइन अच्छी लगे आप लोग ले लीजिएगा, मैं सिर्फ आपको समझाने वाली हूँ। सबसे पहला करेक्टरिस्टिक्स क्या है कि इसके अंदर हमें रेलेवेंस इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, यानी कि relevant information on time provide की जाती है। जो जो मैं हाईलाइट करूंगी उसको देखना, ठीक है। अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, अब देखो इसकी जो इंफॉर्मेशन यहाँ पे हमें प्रोवाइड की जाती है वो टाइम पे प्रोवाइड की जाती है, अदरवाइज जो इंफॉर्मेशन अगर प्रोवाइड भी की जाए तो वो यूजलेस हो जाएगी। अगर टाइम खत्म होने के बाद हमें वो इंफॉर्मेशन दी जा रही है तो that information is totally use, useless, ठीक है। Accounting information needs to relevant so that user make accurate जो भी उसके लिए प्रोटेक्शन है, उसके लिए प्रोजेक्शन है, यूज कर पाए, ठीक है। क्योंकि अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन रेलेवेंट होनी चाहिए, जो भी उस अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का यूज़ कर रहा है उसको, उसको एक्चुअल में पता हो उसका एक्यूरेट यूज़ कहाँ पे करना है। जितनी भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है, all the relevant information must be the provided in time so that a good decision can be made. जो भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है उसको ऑन टाइम प्रोवाइड करना है ताकि उसके रिलेटेड एक अच्छा रेलेवेंट डिसीजन लिया जा सके। सो ये इसका फर्स्ट क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है। ये मैंने अपनी तरफ से ऐड ऑन की होती है लाइनें जब मैं नोट्स अपने करती हूँ। तो आपको अगर बुकिश की कोई लाइन, लाइन लिखनी है, अच्छी लग रही है, समझ आ रही है, तो आप लोग उठा सकते हैं, पिक कर सकते हैं। मेन मेरा काम है आपको पॉइंट क्लियर करना। फर्स्ट करेक्टरिस्टिक क्या है कि सारी इंफॉर्मेशन रेलेवेंट होनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है। हम लोग रेलेवेंट इंफॉर्मेशन देख रहे हैं। उसके बाद सेकंड क्या है, सेकंड आता है इसका फेथफुल रिप्रेजेंटेशन, कि फेथफुल रिप्रेजेंट होना चाहिए। अब इसके अंदर ना ये तीन पॉइंट्स हैं, तो ये जो तीनों पॉइंट्स हैं आप लोग इनकी तीन सब हेडिंग्स बना के इसको एलेबरेट कर सकते हो। मैं समझाती हूँ कैसे। फेथफुल रिप्रेजेंटेशन को मतलब समझते हो कि फेथ यानी कि बिल्कुल करेक्ट रिप्रेजेंट की होनी चाहिए कोई भी फाइनेंशियल रिपोर्ट। ये नहीं है कि आप उसमें मिसकंसेप्शन कर रहे हो या उसको मैन्युपुलेट कर रहे हो, प्रॉपर फेथफुली आपको उसको रिप्रेजेंट करना है। इसके अंदर हम लोग इसके थ्री करेक्टरिस्टिक्स बता सकते हैं। There are three characteristics of faithful representation. First कि ये कंप्लीटनेस होनी चाहिए इसके अंदर, यानी कि ये कंप्लीट होनी चाहिए, यानी कि adequate of full disclosure of all necessary information, जितनी भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन है उसका फुल डिस्क्लोजर किया होना चाहिए। सेकंड, न्यूट्रलिटी। न्यूट्रलिटी का मतलब क्या होता है कि इंफॉर्मेशन फेयर हो और फ्रॉड से फ्री हो, फ्रीडम फ्रॉम बायस, बायस मतलब फ्रॉड, तो फ्रीडम फ्रॉम बायस, बायस से फ्री होनी चाहिए। और third, free from error, no inaccuracies and no omissions, यानी कि कोई इनएक्यूरेसीज मैनिपुलेशन नहीं हुई होनी चाहिए। तो इन तीनों को आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हो, एलेबरेट कर सकते हो, इसके अंदर दो दो लाइन का पैराग्राफ बना के लिख सकते हो कि कंप्लीटनेस में कैसे कंप्लीट होनी चाहिए, जितनी भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन है पूरी अवेलेबल होनी चाहिए ताकि वो जो कंपनी के इन्वेस्टर्स हैं उनको अच्छे से समझ आ पाए, पूरी ट्रांसपेरेंट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। आप लोग इसको तीन लाइनों में से एक्सप्लेन कर सकते हो। न्यूट्रलिटी के अंदर की इंफॉर्मेशन हमारी फेयर होनी चाहिए, इसके अंदर कुछ भी मैनिपुलेशन नहीं होनी चाहिए और जो फ्रॉड है उससे फ्रीडम होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन की फ्री होनी चाहिए, कुछ भी गलत इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड की होनी चाहिए। उसके बाद एरर, फ्री फ्रॉम एरर, कोई इसके अंदर इनएक्यूरेसी नहीं होनी चाहिए। तो आप लोग इसको ईजिली इलेबरेट कर पाओगे फेथफुल रिप्रेजेंटेशन को। थर्ड, इसका क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये कंपेरेबल होनी चाहिए। कंपेरेबल होती है ना जो हमारी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होती है, तो वो लिखा हुआ है। आप लोग इसमें भी गप्पे मार सकते हो कि कंपेरेबिलिटी कैसे कर सकते हैं। जब, जब दोनों कंपनी सेम मेथड को यूज़ कर रही है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, तब भी कंपैरिजन पॉसिबल है। अगर एक कंपनी लीफो मेथड यूज़ कर रही है और other one is using FIFO, then we can not compare this both companies financial statement. ठीक है, तो आप लोग इसमें कंपेरेबिलिटी को भी एक्सप्लेन कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वेरीफाइबिलिटी। अगर आप किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अपनी कोई भी चीज़ शो कर रहे हो और उसको कंपेयर करने वक्त सामने वाले बंदे को उसको वेरीफाई करना पड़ रहा है, तो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उस एंट्री को वेरीफाई करने के लिए कुछ ना कुछ प्रूफ अवेलेबल होना चाहिए, यानी कि सपोर्टेड बाय द एविडेंस। ठीक है, तो यहाँ पे पहले तो वेरीफाइबिलिटी में क्या है, assure user that information represent जो कर रहे हैं वो फेथफुल होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन दी जा रही है is supported by the evidence, उसका कोई ना कोई एविडेंस ज़रूर होना चाहिए। बिना एविडेंस के कई लोग फेक एंट्री शो कर देते हैं, तो नो, विदाउट एविडेंस आप लोग कोई एंट्री वहाँ पे प्रेजेंट नहीं करोगे। उसके बाद इन अदर वर्ड्स में देखा जाए तो information is verifiable if it can be audited. अगर तो वो वेरीफाई तभी हो पाएगी अगर वो ऑडिटेड है, वेरीफाई ही नहीं होगी तो वो फिर गलत इम्पैक्ट पड़ेगा इन्वेस्टर्स के ऊपर। इन्वेस्टर्स बोलेंगे इसकी तो एंट्री का कोई प्रूफ ही नहीं है, यानी कि ये कंपनी गलत है। उसके बाद नेक्स्ट इसके क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स क्या है, न्यूट्रलिटी। यहाँ पे भी हमने देखा था न्यूट्रलिटी वाला पॉइंट कि फेयरनेस होनी चाहिए और फ्रीडम फ्रॉम बायस। इसके लिए एक्सप्लेनेशन आप यहाँ से उठा के यहाँ लिख दो और फिर यहाँ या यही वाली रिपीट भी कर सकते हो, ठीक है। न्यूट्रलिटी में क्या होता है कि financial information should be free from bias, यानी कि free from fraud. It mean that there is a presence of trust. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे ट्रस्ट प्रेजेंट होना चाहिए, वर्थी डाटा होना चाहिए रिपोर्टिंग के अंदर हमारी, ठीक है। उसके अलावा आपको कोई भी लाइन अच्छी लगे आप लोग एड ऑन कर सकते हो। मेन आपको हेडिंग्स याद करनी है और उसके अलावा मैं आपको इतना तो बता रही हूँ कि आप लोग उसके अंदर एक्सप्लेन कर लोगे बिना रीड करे भी, ठीक है। न्यूट्रलिटी मतलब फ्री फ्रॉम बायस। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है, प्रूडेंस। प्रूडेंस यानी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट इसकी हमारी प्योर होती है, ये हमारा क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है। प्योर हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगी तो हमारे उसमें पूरा ट्रांसपेरेंसी होगी, इसके अंदर कुछ भी मिस हैपनिंग अलाउड ही नहीं की होगी, क्योंकि आईएएसबी ने रूल्स स्टैंडर्ड्स ऐसे सेट कर रखे हैं तो आपको उसको कि आईएएसबी ने स्टैंडर्ड्स ऐसे सेट कर रखे हैं कि जब आप उसको फॉलो करोगे तो आपकी पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्योर निकल के आएगी, प्रूडेंस निकल के आएगी, तो आपको उसमें कुछ भी ओवर एक्सप्लेन नहीं करना पड़ेगा, प्रॉपर पॉइंट टू पॉइंट आपकी हर एक चीज़ सामने वाले को समझ आ रही होगी। उसके बाद दोस्तों अगर आपको ना देखिए कोई भी पॉइंट अगर जैसे टफ लग रहा है, जैसे मैं जब करके गई थी तो मुझे पॉइंट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता था, शायद अभी भी मैंने पता नहीं आपको करेक्ट बताया है कि नहीं बताया, आपको एक बार रीड करना कुछ और ही मतलब निकलता है थोड़ा थोड़ा, बट मेरे को जो अपनी लैंग्वेज में लगता है ना मैं हमेशा उस पॉइंट को उसी बेसिस पे लेके चलती हूँ। अगर आपको ये लगता है कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है तो आप उसको स्किप करें, मेरी चॉइस, क्योंकि नाइन पॉइंट्स हैं तो आप लोग एट भी करेंगे तो चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है टाइमलीनेस, यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन देनी है वो ऑन टाइम होनी चाहिए। Doing all work time to time, सारा काम टाइम टू टाइम होना चाहिए। Time is very important factor, time इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर का रोल प्ले कर रहा है एवरीवन के लिए। Every statement must be prepare on time, जो भी स्टेटमेंट है वो ऑन टाइम प्रिपेयर होनी चाहिए। अगर टाइम बीतने के बाद आपकी स्टेटमेंट प्रिपेयर हो रही है तो that is useless, ठीक है। तो ये भी इसका एक मेन करेक्टरिस्टिक्स है कि इसमें टाइमलीनेस का बहुत ध्यान रखा जाता है, अंडरस्टैंडेबिलिटी का बहुत ध्यान रखा जाता है कि सामने वाले को स्टेटमेंट क्लियर होनी चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होनी चाहिए इंफॉर्मेशन। जो भी आपने उसमें इंफॉर्मेशन प्रेजेंट की है वो सामने वाले को क्लियरली प्रेजेंट, क्लियरली अंडरस्टैंडेबल, उसको उस स्टेटमेंट को समझने में कोई भी कॉम्प्लेक्सिटी का सामना ना करना पड़े, ईजिली उसको वो नॉलेज समझ आ जाए। और हर नॉलेज रीजनेबल होनी चाहिए, उसका रीज़न होना चाहिए। अगर आपने कोई भी एंट्री शो की है विदाउट एनी रीज़न कोई एंट्री नहीं होनी चाहिए।
That's clear. इसके बाद लास्ट इसका क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स क्या है, balance between benefit and cost. इसके थ्रू हम लोग हमारा जो है बैलेंस कर सकते हैं बिटवीन कॉस्ट एंड बेनिफिट। जो बेनिफिट इसके अंदर ड्राइव होता है, जो भी information exceed the cost provide इसको करती है, इसके अंदर हम लोग नेसेसरी यानी कि नॉट नेसेसरली कुछ भी शो नहीं करती है। हमारे जो बेनिफिट्स हैं, जो कॉस्ट अक्कर हुई है, उसको फेयर, फेयर वैल्यू उसकी शो करते हैं, यानी कि फेयर प्राइजेस शो करते हैं, इतना लगा, इतना लॉस हुआ, इतना प्रॉफिट हुआ, ताकि इन्वेस्टर्स को ईजिली अंडरस्टैंडेबल हो पाए, जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का हमने यूज़ किया है प्रॉपरली वो उनको विजिबल हो पाए और उसी के थ्रू वो लोग हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हमारे पिछले सालों से या किसी अदर कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ कंपेयर भी कर पाए। So that is simple qualitative characteristics. अगर आप लोग इसको और, अ, थर्ड चैप्टर में जाके अपनी बुक्स के देखोगे तो उसमें आपको ना ये थोड़े दो टाइप्स में दिखेंगे। एक I think ordinary, uh, ordinary characteristics है, एक सेकेंडरी करेक्टरिस्टिक्स के टाइप्स हैं, तो वो है तो वो भी इजी हैं, उसके भी नोट्स मेरे पास शायद अवेलेबल हैं, बट कहने का मतलब वो थोड़े से आपको ट्रिकी लग सकते हैं, ये थोड़े मुझे इजी लगते हैं और मैंने भी यही, अ, अटेम्प्ट किए थे exam में। सो इसीलिए मैंने आपको ये प्रेफर किया क्योंकि वन डे बिफोर तो exam के ईजी मटेरियल मेरे को लगता है आपको मिलना चाहिए। So that's all about today's video. मैंने जैसे समझाया, मैंने आपको नोट्स में बताया कि आप लोग कौन से पॉइंट को कहाँ से कैसे खींच के गप्पे मारोगे, तो मार लेना प्लीज़, कल पेपर भी है आप लोगों का परसों। So that's all about today's video. Notes आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलेंगे आप लोगों से हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।